नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। Bihar में एक बार फिर से पुल ढह गया। बता दें कि Bihar के सीवान में भारी बारिश के कारण आज दो पुराने पुल ढह गए। पुल ध्वस्त होने से कई गांवों का संपर्क टूट गया। जानकारी के मुताबिक ध्वस्त होने वाले पुलों में से एक महाराजगंज के पास धमही नदी पर बना था और दूसरा नौतन सिकंदरपुर गांव के पास गंडकी नदी पर। इस पुल को लेकर स्थानीय लोगों ने बताया कि दोनों पुल पुराने थे और उनकी कभी मरम्मत भी नहीं की गई थी। जानकारी के अनुसार धमही नदी पर बना पुल 2004 में तत्कालीन सांसद प्रभुनाथ सिंह के फंड से 10 लाख रुपए की लागत से बनाया गया था, जबकि गंडकी नदी पर बना पुल उन्नीस में उनके ही फंड से 6 लाख रुपए की लागत से बना था। स्थानीय लोगों की माने तो पुलों की जर्जर हालत के बारे में कई बार शिकायत की गई थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। ग्रामीणों के अनुसार पुलिया बनने के बाद एक बार भी इसकी मरम्मत नहीं कराई गई, जिस कारण से पुल गिर गया। इधर स्थानीय लोगों का कहना है कि पुलिया बनने के बाद एक बार भी इसकी मरम्मत नहीं कराई गई, जिसके कारण पुल की यह स्थिति हो गई। पुलिया गिरने के कारण आवागमन पूरी तरह से ठप हो गया है, बंद हो गया है। पुलिया के ध्वस्त होने से कई गांवों का संपर्क टूट गया है। स्थानीय लोगों ने यह भी कहा कि इसके पहले भी जो पुल गिरा था, ज्यादा मिट्टी कटाई के कारण हुआ था। यह भी जो गिरा है, मिट्टी कटने की ही वजह से पुल गिरा है। कुछ लोगों ने इसकी शिकायत स्थानीय पदाधिकारियों से भी की थी, लेकिन इस शिकायत को लेकर के इस मामले को हल्के में लिया गया। हालांकि जानकारी के मुताबिक इस बार पुल गिरने के बाद काफी संख्या में ग्रामीण घटना स्थल पर पहुंचकर अधिकारियों को इसकी सूचना दी। सूचना पर एडीएम उपेंद्र कुमार समेत अन्य पदाधिकारी घटना स्थल पर पहुंचकर पूरी स्थिति का जायजा लिया। इस बीच आपको याद दिला दें कि सीवान में पुल ढहने की यह पहली घटना नहीं है। इससे पहले 22 जून को याद होगा कि दरौंदा प्रखंड के रामगढ़ा पंचायत में गंडक नदी पर बना एक ब्रिज ढह गया था। यह पुल पटेढ़ा और गरौली गांव को जोड़ता था। वहीं Bihar में लगातार हो रही पुल हादसों को देखते हुए अब प्रशासन पर सवाल उठ रहे हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि प्रशासन की लापरवाही के कारण ही ऐसी घटनाएं हो रही हैं। हालांकि यह तो देखने वाली बात होगी कि लगातार जिस तरह से पुल ढहने की जो घटना सामने आ रही है, उसे लेकर के सरकार की ओर से आखिर क्या कुछ एक्शन लिया जाता है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें।
इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।